आत्मदर्शन टीवी की ओर से मैं आप सबोंगा हार्दिक अबिनंदन करता हूँ बाइबल स्टडी के इस प्रोगराम में और पिछली बार हम लोगों ने नियाय करताओं के गरंद पर मनन किया और अब हम मनन करेंगे रूत के गरंद पर रूत का गरंद एक चोटा सा गरंद है इसमें मात्र चार अधियाए है रूत के गरंद के अधियन में मैं साथ मुख्य बिंदूओं बर प्रकाश डालना चाहता हूँ सबसे पहले प्रस्तावना इस गरंद को क्यों रूत का गरंद कहा गया है तूसरा रूत के गरंद का लेकक तीसरा रूत के गरंद की रजना कब हुई और चवता रूत के गरंद में क्रीस्त पांचवा रूत के गरंद के मुख्य शब्द आयते और अध्याय चटवा रूत के गरंद का सरवेक्षन और साथवा रूत के गरंद के मुख्य शिक्षा तो आएए अब हम पहले मिंदु पे आते हैं अरताद प्रस्तावना इस गरंद को क्यों रूत का गरंद कहा गया है रूत का गरंद दाओद के निकटतम पूरवजों की जानकारी देता है एक मुवाबी महिला रूत की कहानी यह बताती है कि किस प्रकार वह राजा दाओद और येसु क्रिस्त का पूरवज बनी रूत का विवाह एक इसराइली नवयूक से होता है जब उसके पती की मृती हो जाती है सबी वह अपनी सांस के प्रदी वफादार रहती है और इसराइल के इशुर के प्रदी बक्ती दर्शाती है अंद में उसके पती का एक रिस्तेदार उसे विवाह करता है और वह राजा दाओद और येसु कृरिस्त का पूरवज बन जाती है गरंद में रूत मुक्य पात्र है इसलिए उसी के नाम पर गरंद का नाम रखा गया है और रूत का आर्थ है अतिप्यारा मित्र पुरुश प्रदान समाज में यहां बहुत महतु की बात है और दूसरा मुक्य बिंदू है रूत के गरंद का लेकक लेकक का नाम गरंद में कहीं भी नहीं दिया गया है तालमोद परंबरा नभी सामुवल को लेकक का सुरय देती है लेकिन इसकी संभावना बहुत कम है क्योंगी दाओद का नाम रूत के गरंद में आता है अदियाए 4 वाक्य संगिया 17 और 22 और सामूल दाओद के राजिया भी शेक पखले उजर गया था अमूल का पखला गरंद अदियाए 25 वाक्य संगिया 1 और एक तीसरा सवाल उड़ता है रूत के गरंद की रचना कब हुई कुछ विद्वानों का मानना है कि रूत का गरंद दाओद के शांसन काल में लिखा गया क्योंकि दाओद की वमशावली में सुलिमान का नाम नहीं है अन्य विशेश के मानते हैं कि गरंद की रचना दाओद के शांसन के बाद परंदु नुर्वासन के पहले हुई कई विद्वान सोचते हैं कि रूत की कहानी एक उपदेश अत्मक करती है जो जीवन में वफादारी और उदारदा पर जोर देती है अब हम चवते बिंदू में आते हैं रूत के गरंद में क्रिस्ट निकट संबंदी उद्दार करता की संगलपना या किन्समैन रडीमर और गॉयल इसके बारे में अधियाएती नव में हम पढ़ते हैं यहाँ निकट संबंदी उद्दार करता क्रिस्ट के उद्दार कारी की और इंगित करता है निकट संबंदी उद्दार करता जिसका भी उद्दार करता है उसे उसका रक्त संबंद होना है विदी वीवरन ग्रंद अधियाए 25 वाकिसंगे 5 में हम पढ़ते हैं साथी साथ इबरानी 2, 14 और 15 में क्रेस्ट के बारे में हम पढ़ते हैं किस प्रकार वो उद्दार करता बन गया और दूसरी योगी दाती उद्दार करता बनने के लिए उद्दार की कीमत चुकाने की शमता होनी है और बौस जो उद्दार करता है वह धनीव यक्तिता और रूत के ग्रंद दियाए 2, 1 में और पेत्रूस का पहला पत्र दियाए 1, 18, 19 में हम इन बातों को पढ़ सकते हैं और उद्दार करता बनने के लिए तीसरी योगी दाती उद्दार करने की राजी होना है रूत का ग्रंद दियाए 3 वाक्य संग्या 11 और 13 हमें हम पढ़ते हैं और मती की सुसमेचार दियाए 20, 28 में इस बात को हम बढ़ सकते हैं और चौती योगी दा सोयम मुक्त होना है और क्रिस्ट बाप के शाप से मुक्त था निकट संबंदी उदार करता यानि गॉयल यहाँ शब्द 13 बार रूत के गरंद में पाया गया है और यहाँ क्रिस्ट की और इशारा करता है अब हम पांचवे मुक्य बिंदु में आते हैं अर्ताद रूत के गरंद के मुक्य शब्द आयतें और अदियाए कौन से हैं तो मुक्य शब्द है निकट संबंदी उदार करता या किंसमें रडीमर और उसका इबरानी शब्द है गॉयल निकट संबंदी उदार करता का इबरानी शब्द गॉयल है और यह शब्द 13 बार रूत के गरंद में पाया गया है गोयल का अर्थ है वह जो उद्दार करता है याने किन समयन प्रडीमर नूमी की जमीन को करीद कर और रूत से विवाह कर और उससे संदान उत्पन करके बोस ने उद्दार करता का काम किया अब हम देखते हैं मुक्य पद कौन सा है अधिया एक सोलह और अधिया तीन ग्यारह अधिया एक वाकिसंगिया सोलह हमें कहा गया है कि दूरूत ने उत्तर दिया इसके लिए अनरोद ना कीजिए कि मैं आपको छोड़ दू और लौट कर आपसे दूर हो जाओं आप जहां जाएगी वहां मैं भी जाओंगी और आप जहां रहेगी वहां मैं भी रहूंगी आपकी जाती मेरी भी जाती होगी और आपका इस शुर मेरा भी इस शुर होगा एक मौबी स्त्री के मुख से कितनी सुन्दर बात निकली रूत का यहा कतन अपनी सांस नौमी यहूदी जाती और इसराइल के इश्र के प्रदी उसके प्रेम वफादारी एवं सरदा को दर्शाता है रूत हर बहू के लिए एक बहुत बड़ा आदर्श प्रस्तुत करती है और अगला मुख के पद है अधियाए तीन वाकिसंगिया ग्यारह वहां में बोवस रूत से कहता है बेटी अब तुम नहीं डरो तुम जो कुछ मांगेगी वहा सब तुमारे लिए करूँगा च्योंकि नगर के सब लोग जानते हैं कि तुम एक साथवी स्तुरी हो तो यहां हम देखते हैं बोवस की दयाको देखते हैं उसकी करुणा को देखते हैं साथ खिसात नौमी का निकट संबंदी होने के कारण उसकी भूमी का उद्दार करने और उसे विवाह करने के लिए उसकी तथपरता को भी हम देखते हैं अब इस गृंद में मुक्य अदियाए कौन सा है मुक्य अदियाए है अदियाए चार इसराइलियों की प्रता के अनुसार इसराइल स्थाई रूप से अपनी जमीन बेच नहीं सकता था यदि कोई रिंड के कारण अपनी जमीन बेचता तो उसके सबसे निकट संबंदी को अपने भाई की जमीन करीदनी थी लिवी करंदा दियाए पच्चिस वाक्य संगिया पच्चिस से चौंदीस तक में ये बात लिकी गई है इस प्रता के अनुसार बाउस ने नुमी के पती एली मेलेक और उसके पुत्र, खिलियोन और मखलोन का सारा बू बाग करीद लिया और उसका उद्धार किया बाउस ने रूत को अपनी पत्नी के रूब में अपनाया बाउस का उससे संसर्ग हुआ प्रभू की कृपा से रूत गर्बवदी हो गई और उसने पुत्र को प्रसव किया और उन्होंने उसका नाम औबद रखा वही दाउद के पिता इसे का पिता है इस प्रकार एक मौबिस्त्री रूत राजा दाउद और येसु क्रिस्त का पूरवज बन गई अब हम गरंद के सर्वेक्षन को देखेंगे रूत एक मौबिस्त्री होने के बवजूद भी इसराइल के ईश्वर की और आकरशित होती है और उनकी बक्ती में जीना चाहती है वहाँ एक धार्मिक महिला है अधियाएतीन वाक्त संग्ग्यार हमें इस बात को हम पढ़ते हैं जो अपनी सास नौमी को प्यार करती है और उसके पती की मृत्यू के बाद नौमी को छोड़ना नहीं चाहती है जब नौमी ने रूत से अपने लोगों और अपने देवताओं के पास लौटने के लिए कहा तो रूत बोली इसके लिए अनरोद ना कीजिए कि मैं आपको चोड़ दू और लौट कर आपसे दूर हो जाओ आप जहां जाएगी वहां मैं भी जाओंगी और आप जहां रहेगी वहां मैं भी रहूंगी आपकी जाती मेरी जाती होगी और आपका इश्वर मेरा भी इश्वर होगा जहां आप मरेंगी वहां मैं भी मरूंगी और दफनाई जाओंगी इश्र ने रूत को उसके प्यार और वफादारी के लिए बरपूर आश्र वा दिया बवास ने रूत से विवाह किया रूत अंद में राजा दाओद और येसु क्रिस्त का पूरवज बन गई रूत के गरंद को दो बागों में विबाजित किया जा सकता है और पहला बाग है अधिया एक से दो तक गरूत अपनी सांस के प्रदी वफादारी और प्रेम दर्शाती है जब इसराइल में अकाल पड़ता है एली मिलक अपनी पत्नी नौमी अपने दो पुत्रों किल्डियों और महलों के साथ बेतलहम चोड़कर मुवाब जाते हैं एली मिलक मुवाब में मर जाते हैं दोनों पत्रों ने मुवाबी स्त्रीयों के साथ विवाह किया एक औरपा कहलाती थी और दूसरी रूत इसके बाद महलों और कलियों भी मर गए और नौमी अपने दोनों पत्रों और अपने पती से वंचित हो गए तब नौमी ने मुवाब चोड़कर यूदा देश जाने का निश्चे किया नौमी ने अपनी दोनों बहूं से कहा अब तुम दोनों अपनी अपनी माता के गर लौट जाओ और पा अपने लोगों के यहां लौट गई किंदुरूत अपनी सांस से कहा इसके लिए अनरोद ना कीजिए कि मैं आपको चोड़ दूँ और लौट कर आपसे दूर हो जाओं आप जहां जाएगी वहां मैं भी जाओंगी आप जहां रहेगी वहां मैं भी रहूंगी आपकी जाती मेरी भी जाती होगी और आपका ईशुर मेरा भी ईशुर होगा जहां आप मरेंगी वहां मैं भी मरूंगी और दफनाई जाओंगी जब नौमी ने देखा कि रूत को उसका साथ चलने का दृड़ निश्चे है तो नौमी अपनी बहू को लेकर बेतलहम लौटी वे जव की कटनी के प्रारंब में बेतलहम पहुंची अपने पती की तरफ से नौमी के बोज नामक एक सबदी था वहां एली मलेक के कुल का बहुत धनी मनुश्य था रूत नौमी की अनौमी से सिल्ला बीनने के लिए खेतों में जाने लगी और वहां खेतों में फसल काटने वालों के पीचे पीचे सिल्ला बीनने लगी सोबागी से वहां जिस खेत पर पहुंची वहां एली मलेक के कुल के बोज का ही खेत था अवज ने रूस से कहा बेटी सुनो दूसरे केत में सिल्ला बीनने के लिए मत जाओ यहां रहो मेरी नौकरानियों के साथ रहो लोगों ने मुझे बताया कि तुमने अपने पती की मृत्यु के बाद अपने सांस के लिए क्या क्या किया है तुम अपने माता पिता और अपनी जैनम भूमी को चोड़ कर ऐसे लोगों के यहां चली आई हो जिने तुम पहले नहीं जानती थी तुमने जो किया प्रभू तुमें उसका बदला अवश्य दे प्रभू इसराइल के इंशुर जिसकी चत्र चाया में तुम आई हो तुमें पूरा पूरा प्रदिफल दे जब नूमी को पता चला कि रूत बोच के केत में सिल्ला बीन रही थी नूमी ने अपनी बहु से कहा वहा आत्मी हमारा संबन्दी ही नहीं वरन उन लोगों में हैं जिनको हमारी भूमी के उध्धार का अधिकार है तो ये पहला बाग रहा अब हम देखते हैं दूसरा बाग अर्ताद अदियाए तीन और चार रूत को अपनी वफादारी और प्रेम का पुरसकार मिलता है नूमी अपनी बहु के लिए गर बसाने को सोची ताकि उसका कलियान हो जाए उसने रूत से कहा कि बावाज हमारा संबंदी है और उसे हमारी भूमी का उध्धार करने का अधिकार है इसलिए अपनी सांस की सलाह मान कर रूत अपने अच्छे से अच्छे वस्तर पहनगर कलिहान गई और रात को जब बौवस होने के लिए लेट गया रूत उसके पाउ के पास लेट गई और आदी रात को बौवस चंग उठा और पूचा तुम कौन हो तब उसने उतर दिया मैं आपकी दासी रूत हूं अपने वस्तरों का छोर अपनी दासी पर फैला दीजिए क्योंकि आप मेरे संबंदी है आपको हमारी भूमी का उधार करने का अधिकार है बौवस ने कहा बेटी प्रबू तुम्हे आशिर वा दे तुम धनी या नर्दनी वकों के पीचे नहीं दोड़ी और अब तुमने अपने प्रेम का अधिक स्पष्ट प्रमान दिया है बूमी का उधार करने का अधिकार है परन्दू एक दूसरा व्यक्ति है जो मुझसे अधिक तुम्हारा निकट का संबंदी है यदि वह तुम्हारी बूमी का उधार करना चाहता है तो ठीक है उद्धार करें कि यदि वहा तुम्हारी भूमी का उद्धार नहीं करेगा तो मैं तुम्हारी भूमी का उद्धार करूंगा बोस ने नगर के नेताओं को बुलाकर उनके सामने उस उद्धार करने का अधिकारी संबंदी से नोमी की भूमी और वहारूत के उद्धार के विश्य सब कुछ बताया पूरी बात सुनने के बाद उस संबंदी ने कहा तुम उद्धार करने का अधिकार ले लो च्योंगी माई उद्धार करने में असमर्त हूं। इस प्रकार बौवस ने नौमी के हातों से हेली मलक, किलियोन और महलोन का सारा बूबाग करीद लिया। इसके साथ है उसने महलोन की विद्धा मौवन रूट को भी अपना लिया जिसे मृतक के दाई बाग पर उसका नाम बना रहे। रूट बौवस की पत्नी बनी, प्रबू की कृपा से रूट गर्बवदी हो गई और उसने पुत्र प्रसुग किया जिसका नाम औबद रखा गया। ओबस से इशे और इशे से दाउद उत्पन हुआ। दाउद के वंश में इसा मसी का जनम हुआ। इस प्रकार मौव बिन रूट राजा दाउद और इसा मसी का पूरवज बन गई। तो हमने गरंद का सरवेक्षन देखा आब साथवा बिन्दू है हमारे लिए गरूत का गरंद कौन सी शिक्षा देता है। गरूत का जीवन हमें सिकाता है कि इश्वर की नजरों में वफादारी प्रेम और सेवा का बड़ा महतु है। इन दिनों सांस और बहू के बीच में अक्सर लड़ाई जगड़ा होता है। बहू अपने सांस के साथ रहना नहीं चाहती है और उसकी सेवा करना नहीं चाहती है। लेकिन मुवाबन रूत एक अपवाद थी अधी की मृतियों के बवजूद भी वह अपने सांस से लिपटी रही और उसे प्यार करती रही। अपने सांस के साथ बेतले हम लवटने के बाद भी संबवद अह उसे यहूदियों से निंदा दिरसकार एवं अपमान सहना पड़ा। लेकिन वह इसराइल के इश्वर में विश्वास करती रही। अंद में प्रबूने उसे महान आश्चिर वा दिया वह राजा दावोद और येसु क्रेस्ट का पूरवज बन गई। तो आपने रूत के गरंद पर मनन किया तो इन बातों पर आप अविश्य मनन करें और अगले एपिसोड में हम देखेंगे सामूल का पहला गरंद। झाल । झाल झाल